आज जो चीज हम स्टेडी करने जा रहे हैं अपने इस टॉपिक में that is the types of the solution कि solutions की कौन कौन सी types जन सी हैं वो हमारे पास मुझूद हो सकती है we know कि solution कब बनता है कि जब भी एक solute जो होता है वो एक solvent के अंदर homogenously mixed हो जाए होमोजेनस का मतलब है equally उसकी सारी composition सेम जगा पे हो homogenously जो जो हमसा है वो mix हो जाए तो हम कहते हैं जी के हमारे पास solution बन गया है normally जो daily life की practice है उसमें आप जो solution देखते हैं उसके अंदर solute जो होता है normally वो solid होता है और solvent जो होता है वो liquid होता है अगर आप अपनी daily life में इर्दिद देखें तो आपके पास कौन सा solution होता है जी water plus salt salt solid है water liquid है solvent फिर आपके पास solution होता है water plus sugar का ठीक है इसी तरह आपके पर देखतर जोंसे daily life में solutions मुझूद है उनके अंदर solute आपके पास solid होता है और solvent आपके पास liquid form में होता है लेकिन in fact जो है any state of matter matter की हमें पता है के तीन states है solid liquid and gas ये solid solvent भी हो सकता है और solute भी हो सकता है किसके अंदर इसके अंदर और इसके अंदर similarly liquid जो है वो as a solute भी हो सकता है as a solvent भी हो सकता है तो हमारे पास nine different possibilities आती हैं और उनको हम बारी बारी discuss कर लेते हैं with examples सबसे पहली जो होगी हमारे पास वो ये है जी के gas आपके पास solute है और gas ही आपके पास solvent है अब gas solute हो और gas solvent हो इसकी best example है आपके पास air अगर air के आप composition पढ़ें oxygen है nitrogen है carbon dioxide है फिर आपके पास helium होती है आपके पास और noble gases होती है तो ये सारी gases आपस में mix हैं और homogenously mix हैं तो air is a solution of gas into gas दूसरा केस ये हो सकता है कि आपके पास gas or solute और ये mix हो जाए आपके पास liquid के अंदर as a solvent इसकी best example आपके पास मुझूद होती है ये soda water या जो आप cold drinks पीते हैं कोका कॉला है आपके पास जितनी भी beverages है उसके अंदर क्या होता है आप खोलते है liquid होता है और liquid के अंदर gas bubble out होके बाहर आजाती है gas dissolve करवाई होती है हमने liquid के अंदर pressure दे के उसको pressure rise gas होती है जो के liquid के अंदर मुझूद होती है तो soda water इसकी example है कि gas is dissolved in liquid तीसरी option है जी के आपके पास gas dissolve हो जाए आपके solid के अंदर solid आपका solvent हो तो इसकी example आपकी बुक में एक table भी बनाव है उसमें भी यह सारी example given है hydrogen absorbed by palladium palladium एक metal है और इसकी surface के ओपर hydrogen gas जो है वह adsorb हो जाती है चिपक जाती हाके homogenously तो यह solution सा बन जाता है जिसके अंदर solid solvent होता है और gas solute होती है तो बताने का मतलब है कि तमाम 9 की 9 possibilities हैं जिसके अंदर a gas as a solute liquid में भी dissolve होती है gas में भी dissolve होती है और solid में भी dissolve होती है अब हम चलते हैं अगले तीन possibilities के अंदर जिसके अंदर liquid आपका जो है वह solute होगा यह dissolve होगा gas के अंदर इसकी best example है जी gas आपके पास अब है solvent इसकी best example आपके पास मुझूद है fog धुन्द जिसको हम कहते हैं कभी आप धुन्द में खड़े हों बहुत ज़्यदा धुन्द हो या आप धुन्द में बाइक चला रहे हों तो आप देखेंगे कि आपकी body के उपर आपके कपड़ों के पर एक thin layer बन जाएगी water की वो क्या होता है basically हवा gas जो होती है bulk में air होती है और उस air के अंदर छोटे छोटे liquid के droplets जो उनसे हैं वो उसने carry किये होते हैं वो उसके अंदर dissolve होए होते हैं तो जो fog होती है आपके पास धुन्द यह जोंसी है वो best example है similarly clouds clouds क्लाउड क्लाउड क्ला होता है in the form of vapors और वो आपके पास क्या होते हैं liquid form में भी होते हैं और आपके पास gas solvent है वो liquid को अपने साथ उठाएवे होती है दूसरी possibility होगी जी इस case में यह number 4 थी यह number 5 है कि liquid जो है as a solute dissolve हो जाए liquid के अंदर है लिक्विड ही solvent हो और लिक्विड ही solution वह हो क्या रहते हैं कि इसकी कई सारी ग्जम्पल्स आपकी डेली लाइफ में अल्कोहल इन वाटर है अल्कोहल को आप वाटर में जो है वो mix कर दें similarly milk है मिल्क के अंदर आप वाटर एड़ कर दें तो दोनों लिक्विड है तो वह मिल्क जो है वह solution उसका जूंसा है वह त्यार हो जाएगा similarly आप रूफजा बनाते हैं घरों में ठीक है या कोई भी शर्बत जो instant drink हम बनाते हैं तो लिक्विड को आप पानी के अंदर डालते हैं तो लिक्विड सारा mix होया था तो यह आपके पास क्या है लिक्विड लिक्विड का solution है number six वह है जी कि लिक्विड आपका है कि डिसॉल्व हो जाए लिक्विड इन है सालिड तो इसकी तो example वही है जो आप डिल डाइफ में बेश्मार देखते हैं कि आपने क्या किया है आपने लिक्विड को डिसॉल्व करवा दिया सालिड के अंदर अच्छा यह इसकी ओपसिट टाइप सालिड इस यह ठीक है य बटर आपके पास जो मक्खन होता है बैसिकली इसके अंदर क्या हुआ होता है के होता है वह होता वह सालिड है लेकिन उसके अंदर वह नरम नरम लिक्विड था अपने साथ के एंदर क्या होता है do something that's a the two insurance निंटी जो सवेज़ आपने अन्छोट हो सकती है नमबर 7 वो है जी के solid अब हमारे पास solute है solid in gas कि gas के अंदर क्या हो solid मुझूद हो इसकी example आपके पास है dust particles किस के अंदर in air या in smoke दोहें के अंदर जे छोटे छोटे dust particles हैं bulk quantity में है, gas ज्यादा quantity में gas solvent है, उसके अंदर छोटे-छोटे solid के particles उसने carry किये हुए है तो ये आपके पास क्या है या कभी आप light जब किसी भरीक जगा से आरही होती है तो उस light की raise के अंदर छोटे-छोटे ज़र है आपको जो उसे हवा के अंदर उड़ते नजर आ रहे होते हैं तो वो basically एक solution होता है dust particles का in smoke या in air number eight is the solid in liquid ये आपके पास daily life का जोंसा है वो solution है जैसे के आपके पास sugar का solution हो गया salt का solution हो गया कोई भी powder आपने mix कर दिया water के अंदर किसी भी चीज़ के अंदर तो ये तो common example है and number nine वो है जी कि आपके पास solid जो है वो solute भी solid हो और liquid भी solid हो आपके पास solvent भी क्या हो solid तो solid into solid का जो solution होता है that is called metal alloy अगर आप करें अपनी previous classes को तो alloys basically are the mixtures of different metals तो ये जो है हमारे पास no different types जोंसी हैं वो हो गई है about the different types of solutions तो ये तो generalized था हमने इस पर सुरा time जैदा लगा दिया हमने पूरे table को आपकी बुक में भी given explain कर दिया so that you know कि आपके पास तुमाम different जोंसी forms हैं उनकी आपके पास बन सकती है अब पहला जोंसा case है वो हम लेके चलेंगे कि जो के बहुत जादा common है और उसकी chemistry हम समझेंगे कि solution of solids in liquids in liquids solids dissolve हो जाएं liquids के अंदर तो उस solution की chemistry या उन चीज मैं कहता हूं जी मेरे पास एक system था one और एक system था two इसके अंदर मैंने a solute डाला same solvent के अंदर इस same solvent के अंदर मैंने b solute डाला a dissolve हो गया और यह dissolve नहीं हुआ no dissolution तो इसकी क्या वज़ा है एक चीज डिजॉल्व होगी दूसरी चीज डिजॉल्व नहीं हुई तो इसका generalize और basic concept जो है आपके mind में वो यह होना चाहिए कि आपको पता है कि आपने solute डाला यह solute का particle है ठीक है जी यह solute के particles एक दूसरे को अपनी तरफ attract कर रहे हैं they have the forces of attraction इनके इर्द गिर्द जो खली अब मैं गोल दारे बना रहा हूँ blank circles with no cross यह कौन से हैं जी यह solvent के particle है आपने solute को उठाया और solvent के अंदर डाल दिया एक force वो है जो के solute की solute के साथ force है आपस में solvent to solute की है जो black line से अब मैं आपको बना कर दिखा रहा हूँ यह जो हमारे पास solvent to solute solvent और solute की जो force है न यह depend करेगी कि इस particle ने इसके अंदर dissolve होना है या नहीं होना अब अगर तो solvent solute को इतनी ज़्यादा force से खींचे जितनी force से solute solute को आपस में खींच रहा है तो तो यह से ज़्यादा हो जाएगा लेकिन अगर इसकी खींचने की ताकत उस force से कम है तो वो कभी भी उसके अंदर dissolve नहीं होगा जाहरी सी बात है कि अगर दो bodies हैं यह एक दूसरे को अपनी तरफ खींच रही हैं मैं चाहता हूं कि यह body अलाइदा हो जाए यह body अलाइदा हो जाए तो मुझे क्या यह वली force ज्यादा लगानी पड़ेगी large force अगर यह force small होगी तो क्या कभी यह लाइदा हो सकेंगे यह लाइदा नहीं हो सकेंगे तो यही बात है कि जिस force से solute solute आपस में एक दूसरे को खींच रहे हैं उनको अगर separate करना है तो solvent को उससे ज्यादा force लगानी पड़ेगी तो नतीजह यह समझ आया chemistry यह समझाई कि solvent और solute की power जोंसी है कि force जोंसी है solvent को solute को अपनी तरफ के खींचने की जो force है अगर वो solute की आपस की force से ज्यादा है तो वो उसके अंदर dissolve हो जाएगा और अगर वो ज्यादा नहीं है तो वो उसके अंदर dissolve नहीं होगा तो यह basic principle है about the dissolution के कोई भी चीज को किसे हो जाता है किदर जाता है वो यही होता है कि solute के particles separate हो जाते हैं उनको solvent के particles अपने तरफ खींच लेते हैं तो यह तो था जी आपके पास general process of dissolution कि किस तरह जोंसा है आपके पास dissolution जो है वो होती है अब आपके पास दो तरह के जोंसे हैं solute particles हो सकते है solid particles होंगे solute के तो ये दो तरह के हो सकते हैं एक हो सकता है polar और एक हो सकता है जी non-polar अब non-polar solvent का मतलब है कि इसके अंदर जो forces of attraction है वो weak forces of attraction है वो London dispersion forces हो सकती है वो जो उनसी है vendor walls हो सकती है ये बड़ी weak forces है non-polar जोंसे compound है इनके अंदर जोंसी forces है वो खासी जोंसी है वो कम है तो इनको जोंसे हैं इनके जोंसे crystals है non-polar solvents के वो solutes के वो हमेशा dissolve होंगे किसके अंदर non-polar solvents के अंदर क्योंके हमने शुरू में भी और कई जगों पर ये पढ़ा है कि like dissolves like एक जैसी चीज़ें एक जैसी चीज़ें को attract करती है like करती है like एक जैसी चीज़ें एक जैसी चीज़ें को क्या करती है dissolve करती है तो जो non-polar आपके पास solute होगा वो क्या होगा वो हमेशा non-polar solvent के अंदर जो है वो एड़ अप हो जाएगा polar solvents की हम बात करते हैं जो के normally क्या होते हैं इनके दरमयान आइनिक forces होती है अगर मैं कहता हूँ जो carbon tetra chloride में डाल दूँ तो यह NACL कभी भी उसमें dissolve नहीं होगा क्यों क्योंके वो polar है और वो non-polar है solvent के पास इतनी attraction नहीं है कि इस आइनिक force को तोड़ दे जो के बहुत ज़्यादा होती है और इस आइनिक force को तोड़ने के लिए और अपने अंदर dissolve कर सकेगा इसी तरह वो आपके पास sugar cane juice की example दे रहा है आपकी बुक में के sugar cane का जो juice है वो अगर आप बेंजीन में डाल दें तो वो dissolve नहीं होता लेकिन पाने में डाल दें तो वो फॉरण dissolve हो जाता क्यों क्योंकि उनके अंदर hydrogen bonding होती है और polarity का आमल आत तो यही नॉर्मली दो cases होते हैं कि आइदर आपका solute polar होगा या आपका solute non-polar होगा और उसके हिसाफ़ से जोंसा है वो dissolve हो जाएगा अब एक चीज़ आती है जो कि इनके दर्मयान में है जो कि है moderately polar solutes अब आपके पास जो moderately polar solutes हैं यह dissolve होंके moderately polar solvent के अंदर moderately का मतलब है कि polar की जो pole बन रहे हैं उनकी quantity को इतनी ज्यादा strong नहीं है अब similarly अगर मेरे पास acetone है acetone is a liquid which is moderately polar इसके ओपर poles बनते हैं लेकिन complete poles नहीं बनते हैं थोड़ा सा polar substance है अब इसके अंदर अगर मैं highly polar compound डाल दूँ निस पॉलर डिजॉल्व नहीं कर सकेगा तो इस सारे discussion के end में जो बात सामने आई वो यह है कि हमेशा in each case like dissolves like जब भी आप चाहते हैं कि A और B आपस में dissolve हो जाएं तो आपके पास उनके दरमयान में कोई चीज़ कॉमन निकालनी पड़ेगी otherwise जो है आपके पास कि A solid जो है वो बी लिक्विड में dissolve नहीं हो सकेगा तो यह हमने पहली टाइप पड़ी कि solid in liquids अब हम अगली टाइप पड़ेंगे अगले टॉपिक में liquid into liquids उसमें हम दो तीन किया और इसमें पहली फार्म हमने लेखी जिसमें solid dissolve होता था लिक्विड विकेंदर तो यह हमारा पहला हिसा था types of solid solutions का next time हम liquid into liquids को study करेंगे